जय श्री श्याम दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? आइए आप सब बहुत अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। तो ये हो रहा है टाइम ग्यारह बज चुके हैं और सुबह का झाड़ू, पोछा, नाश्ता वगैरह का सबका काम निबट चुका है फ्रेंड। अब यहाँ बना रही हूँ मैं चौदह से बड़ी चौदस, यानी कि माता का दिन है आज। तो माता के दिन पे बनेगा हलवा पूरी, देसी घी में ही बना रही हूँ फ्रेंड ये मैं हलवा पूरी। और बच्चों को नाश्ते में आज पराठे वगैरह दे दिए थे मैंने बना के तो यहाँ बनाने लगी देसी घी में ग्यारह पूरियाँ। और उसी इस वो पूरियाँ बनने के बाद फ्रेंड मैं इसी कढ़ाई में हलवा बना दूँगी। और ये साइड में मैंने कुकर में राजमा उबलने रखा है, क्योंकि राजमा चावल भी बनाने हैं मुझे। तो यहाँ देखिए फटाफट से सेक लेती हूँ पूरियाँ, क्योंकि चौदस पे हमारे यहाँ जैसे अष्टमी में पूजा वगैरह करते हैं, ऐसी चौदस में खाना बना के और देवी को भोग लगाना होता है, क्योंकि देसी घी का खाना होता है। तो ये देखिए फटाफट से सेक लेती हूँ मैं पूरियाँ। और देखिए कैसी फूली फूली पूरियाँ बन रही हैं देसी घी में भी। तो और यहाँ पे राजमा भी उबल चुका है तो मैं बच्चे आने से पहले पहले अगर मैं पूजा कर लूँगी तो फिर राजमा चावल रह जाएगा, बच्चे इतने आके हलवा पूरी खा लेंगे। तो राजमा भी उबाल दूँगी और बीच में राजमा चावल भी बनाती रहूँगी। तो यहाँ पहले फटाफट से पूरियाँ सेक लेती हूँ, सूजी वगैरह। और मैंने मेवा तो थी नहीं तो फ्रेंड, थोड़ा सा गोला और थोड़े से मखाने रखे थे, वो कट करके रख दिए हैं। तो ये देखिए कैसी फूली फूली पूरियाँ बन रही है, मैं आपको निकाल के दिखाती हूँ अभी। तो ये देखिए कैसी गुब्बारी सी कहते हैं ना, बिल्कुल भटूरे टाइप में। तो ये देखिए कैसी फूल कराई है पूरियाँ। तो ये चलिए फटाफट से निकालते हैं। गिनी हुई ग्यारह पूरियाँ सेकनी है, दो गाय की, ठाकुर जी की, सबकी सेक के, उसके बाद देवी की भी सेक के, फिर उसके बाद मैं इसमें ही हलवा बना दूँगी फ्रेंड। तो ये देखिए फटाफट से सेक लेते हैं पूरी। और मैं बिल्कुल रेडी हो चुकी हूँ। ये है ना पहले घर का काम वगैरह हो जाए फ्रेंड, तो उसके बाद ही अपने ये पूजने में नसने के काम में लगो। बच्चों को भेजने के बाद पहले सफाई वगैरह करी मैंने सारी, उसके बाद ही सारी तैयार वगैरह मैं हुई हूँ। तो ये देखिए बना लिया मैंने पूरियाँ और एकदम फुली फुली बन रही है फ्रेंड। तो ये देखिए कितनी जल्दी जल्दी पूरियाँ बना रही हूँ मैं, क्योंकि बच्चों का आने का टाइम हो जाएगा, एक बजे तक बच्चे घर आ जाएंगे, उससे पहले मुझे पूजा भी करनी है और खाना भी बनाना है। तो वैसे तो बच्चे जिद नहीं करने का, अगर मैं ना उन्हें खाने के लिए हलवा पूरियाँ दे दूँगी तो वे हलवा पूरियाँ खा लेंगे। तो ये देखिए ट्राई करके देखना आप, इतनी अच्छी हलवा पूरियाँ बनती हैं, ऐसे बना के देखो देसी घी में। तो ये देखिए कैसी फूली फूली पूरियाँ बन रही है। तो चलिए करते हैं हलवा बनाने की तैयारी, क्योंकि पूरियाँ लगता है मुझे पूरी हो चुकी हैं। एक बार मैं हाथ काट के देख लेती हूँ पूरियों में। तो ये देखिए हलवा पूरा हो चुका है। जो फालतू का घी था पूरी बनने के बाद मैंने सारा घी इसमें से निकाल दिया है, क्योंकि ये घीदानी है ना, तो इसमें ही निकल जाएगा सारा घी। तो ये देखिए ये सूजी रखी थी नाप कर मैंने पहले ही कटोरी में रख ली थी, तो ये फटाफट से इसमें ही भून देती हूँ मैं। मैंने दिखाया था आपको। तो ये फालतू का घी मुझे कम लग रहा था और मैंने घीदानी में से निकाल दिया, तो ये डलने का नहीं घीदानी में, तो मैं ऊपर से डब्बे में से निकाल के घी डालूँगी। तो चलिए घीदानी रखते हैं, क्योंकि इसमें गर्म है घी।
तो ये देखिए मैंने घी उतार लिया है। अब एक चम्मच में इसमें देसी घी डाल देती हूँ और कम सा लग रहा था मुझे। तो ये देखिए तो डब्बा करके रख देती हूँ बंद, इतना ही घी बतेरा है। कि ये है ना कि हाथ से अच्छी तरह गिर जाए अच्छा लगता है ज़्यादा ज़्यादा घी तो हलवे में। तो ये देखिए किस तरह हलवे में घी हो चुका है, फालतू भी नहीं है ना कम है। तो देखिए इतनी अच्छी तरह से भुन रही है सूजियाँ। तो ये देखिए मैंने सोचा चलो पहले हलवा बना लेती हूँ, पूरी बना लेती हूँ, फिर इसी में मैं हलवा बना दूँ। तो ये देखिए पूरियाँ कितनी फुली फुली बनी, इधर राजमा उबल चुका है। तो चलिए इसमें चीनी ऐड करते हैं, क्योंकि सूजी भुन चुकी है, जितनी मुझे कलर चाहिए सूजी का उतना भुन चुकी है। तो देखिए मैं चीनी, मैं सूजी में ही चीनी मिलाती हूँ पहले, पानी बाद में डालती हूँ और पानी में एक बार में ही डालती हूँ जितना गिरना होता है। तो ये देखिए सूजी भुन गई थी, चीनी भी मिल गई, तो ये डाल दिया है मैंने पानी। तो ये देखिए जितना पानी डालना था एक बार में डाल दिया है। और चाय भी बनने रख दूँगी क्योंकि हस्बैंड आ चुके हैं, उन्हें नाश्ता करना है। तो देखिए इधर मैंने चाय बनने रख दी, इधर हलवे में खद्दा आने लग रहा है खूब अच्छी तरह से। चलिए देखिए चाय भी हो चुकी है, पूरियाँ भी हो चुकी है, लगाते हैं देवी वगैरह की प्लेट वगैरह। इतने हलवा बनेगा इतने मैं चाय वगैरह बना के दे दूँगी उन्हें। तो ये देखिए हलवा कितना अच्छी तरह बन के आया है। जैसा मुझे गाढ़ा गाढ़ा चाहिए ऐसा अभी थोड़ा सा और पकाऊँगी मैं, क्योंकि हमारे यहाँ फ्रेंड ऐसा ही हलवा खाया जाता है, इसलिए हम ऐसा ही बनाते हैं। तो ये देखिए कितना अच्छी तरह से पक चुका है हलवा भी। देखिए कलर कितना प्यारा आया है हलवे में। और इधर चाय में भी खद्दा आ चुका है फ्रेंड। तो चलिए हलवा हो चुका है, चाय भी हो चुकी है। तो मैंने देवी की लगानी शुरू कर दी है प्लेट, क्योंकि मुझे करके आनी है पहले पूजा। तो चलिए लगाते हैं प्लेट, पहले गाय की निकाल देती हूँ दो, और इसमें ड्राई फ्रूट वगैरह जो मुझे डालना है वो डाल देती हूँ। तो ये देखिए रखे हुए हैं, ये डालती हूँ पहले, गैस में बाद में बंद करूँगी, पहले ये डाल देती हूँ इन पर। तो ये देखिए सारे डाल दिए हैं मैंने इसके ऊपर, हलवे के ऊपर अच्छी तरह से। तो ये देखिए एक बार चला दूँगी और करते हैं गैस बंद फिर। तो गैस बंद हो चुकी है, निकालते हैं गाय की रोटियाँ दो, यानी कि सॉरी पूरियाँ। तो ये देखिए हलवा बिल्कुल रेडी हो चुका है जैसा मुझे चाहिए। तो ये देखिए मैंने गाय की दो पूरी उठा ली है। अब इसमें अग्नि जिमा दूँगी पहले मैं, क्योंकि हमारे यहाँ जो होता है सब पहले गाय का अग्नि माता का निकलता है। तो ये देखिए अग्निदेव का निकाल दिया, दो रख दिए गाय की पूरी। अब ये मेरी देवी की पूरी है, क्योंकि चार पूरी का भोग लगाना है मुझे, उन्हीं पे मैं हलवा रखूँगी। तो ये देखिए चार पूरी रख ली, उस पर हलवा रख लिया। अब तो यहाँ मैं प्लेटें लगाने लग रही हूँ ठाकुर जी की और बाबा की, क्योंकि पहले मैं हलवा पूरी से ही उन्हें खिलाऊँगी। तो ये देखिए चलिए लगाने करते हैं, चलने करते हैं पूजा, फिर उन्हें चाय दे के आऊँगी, पहले करूँगी पूजा। तो चलिए पूजा करने चलते हैं और भोग लगाने चलते हैं सबका।
तो यहाँ मैं भोग वगैरह लगा के आ गई थी, उन्हें चाय वगैरह भी दे दी थी। तो चलिए खाना बनाने की तैयारी करते हैं, क्योंकि बच्चों का आने का टाइम हो चुका है, मैंने भी चाय वगैरह ले ली थी। तो ये देखिए, यहाँ राजमा छोक रही हूँ मैं। राजमा उबल चुका तो कढ़ाई में पहले डाल दिया रिफाइंड ऑयल। मैंने राजमे की रेसिपी आप लोगों के साथ पहले भी शेयर करी हुई थी फ्रेंड। तो ये देखिए, मैं फटाफट से छोक देती हूँ पहले, और मुझे ऐसा लगता है बच्चे आगे दिखे हैं, क्योंकि हस्बैंड बोल रहे हैं बच्चे आ चुके हैं नीचे। तो चलिए बस भैया ले आते हैं, नहीं तो चचा या कोई भी इनमें से ले आता है जाके। तो रिफाइंड गिर दिया था, कढ़ाई गर्म हो गई थी। तो देखिए गुड़िया मेरी आ चुकी है, मैंने कहा ना बच्चे आ चुके हैं। तो ये देखिए स्कूल से आई है, तो मैं कह रही है मम्मी देखिए कितनी प्यारी चुटिया बनाई है, मैं कह रही परेशान मत करो। तो ये देखिए ये रही, मैं कह रही इतने मैं खाना बनाती हूँ, इतने कपड़े वगैरह चेंज कर लो तो मैं इतने हलवा पूरी दे दूँगी मैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं राजमा। तो देखिए कढ़ाई गर्म हो चुकी है, उसमें जीरा वगैरह डाल दिया है। तो ये देखिए ये रहा एक चम्मच में जीरा डालूँगी, छोटी वाली गुड़िया भी मेरे पास ये अभी खड़ी हुई है। तो देखिए जीरा भुन चुका है, अब लगा देती हूँ हींग। और मैंने एक आलू और तीन चार टमाटर और एक हरी मिर्च कट कर कस कर रखे हुए हैं फ्रेंड, क्योंकि मैं आलू ज़रूर गेरती हूँ, हम प्याज वगैरह नहीं खाते हैं ना ना ठाकुर जी को खिलाते हैं, तो इसलिए मैं टम आलू ज़रूर गेरती हूँ, उससे ग्रेवी ज़्यादा गाढ़ी सी बन जाती है। तो ये देखिए इधर चावल का पानी रखा हुआ है, तो देखिए मिलाते हैं फटाफट से। तो मसाला फिर मैं दिखाती हूँ आपको मसाला तैयार करने के बाद बिल्कुल। तो सारा टमाटर वगैरह इसमें मैं डाल देते हैं। चलो मसाला गिरना शुरू करते हैं इसमें। तो स्वाद के अनुसार नमक नमक पहले मैंने उबलने में भी गिरा हुआ था फ्रेंड, ऐसे ट्राई करके देखना राजमा बहुत टेस्टी बनता है। तो ये देखिए और अच्छी तरह उबाल लिया है पहले मैंने कुकर में। तो ये देखिए मसाले, मसालदानी में से जो जो मसाले लगेंगे। तो पहले हल्दी पाउडर, थोड़ी सी लाल मिर्च, क्योंकि हरी मिर्ची भी कटी हुई है ना तो थोड़ी सी लगाऊँगी, कुटा हुआ धनिया, गरम मसाला, सारे मसाले डाल दिए हैं मैंने इसमें अच्छी तरह से। अब देखिए चलाती हूँ खूब अच्छी तरह से, फिर मैं आप लोगों को मसाले भी दिखाती हूँ किस तरह से भुन के आए हैं। तो चलिए, तो ये देखिए मसाला कितनी अच्छी तरह से तैयार हुआ है, बिल्कुल तेल छोड़ दिया है मसाले ने। और ये देखिए यहाँ चावल बनने लग रहे हैं फ्रेंड। तो वो चलिए मैं इसमें राजमा डालती हूँ। राजमा भी मैं आपको दिखा देती हूँ कितना अच्छी तरह घुटा घुटा सा उबला हुआ है। तो ये देखिए राजमा किस तरह छोटे वाला राजमा है फ्रेंड, ये देखिए कितना अच्छी तरह से राजमा उबला है। और यहाँ चावल भी बनने लग रहे हैं, बासमती वाले चावल हैं फ्रेंड ये देखिए एक एक दाना खिल कर आएगा, इस तरह बनाती हूँ मैं। तो ये देखिए मसाले का छोक हो गया, तो इसमें डालते हैं राजमा। तो ये देखिए अब इसे मैं अच्छी तरह से मिला दूँगी और थोड़ी देर इसे पकाऊँगी पहले, क्योंकि ये जिसमें अच्छी तरह मसाला और राजमा मिल जाए, क्योंकि कुकर में नहीं बनाती हूँ मैं, इस तरह ही बनाती हूँ। तो खाना हो चुका है रेडी, तो लगाते हैं बच्चों की प्लेट वगैरह।
तो हलवा भी गर्म कर दिया है मैंने, थोड़ा सा अब अगर लेंगे खाने के साथ तो ले लेंगे बच्चे। तो ये देखिए चावल किस तरह बनकर आए खिले खिले। और ये देखिए खा राजमा भी कर देती हूँ, आ जाइए आप लोग भी खाना खा लीजिए। मैं लगाने लगी हूँ प्लेट बच्चों की। और पूरियाँ ही बना ली थी मैंने, क्योंकि ये लोहे की कढ़ाई रख के इसमें ही पूरियाँ बना दी थी। पहले तो देसी घी में बनाई थी। तो चलिए गुड़िया की भी प्लेट लगाती हूँ मैं, थोड़ा सा हलवा भी कर देती हूँ अगर लेंगे तो बच्चे। तो देखिए है ना कि रसोई में एक पोनी होगी थी गरम, थोड़ा सा कट कर कर रख दूँगी। तो देखिए आलू का कलर कितना अच्छा है हलवे का। तो चलिए लेके चलते हैं प्लेट, दे के आते हैं बच्चों को खाना। तो ये देखिए दोनों की प्लेट लग चुकी है। तो ये देखिए कितना अच्छा खाना बनकर आया है रेडी। तो मैं दियाती हूँ उन्हें खाना। तो खाना वगैरह बर्तन वगैरह साफ़ करने के बाद फ्रेंड तो यहाँ हमारे पर्दे लगने के लिए हो चुकी है तैयारी। ये जिया जी ड्रिल मशीन से छेद कर रहे हैं दीवारों में, जहाँ जहाँ हमें पर्दे लगाने हैं। यहाँ मंदिर वगैरह बनाया है तो यहाँ मुझे ज़रूर पर्दा लगाना है। और यहाँ देखिए गेट पे भी लगा दिया है पाइप। बस अब पर्दे टांगने की तैयारी करेंगे क्योंकि अभी पर्दे वगैरह मैंने फ्रेंड मंगाए नहीं है। तो बाहर गेट पे पाइप लग चुका था तो यहाँ भी पाइप लगाने लग रहे हैं। फिर मैं दिखाती हूँ आप लोगों को पाइप लगने के बाद। और मुझे प्रेस करने के लिए बोर्ड भी लगवाना था तो मैंने कहा जिया जी पहले उसका भी छेद कर दो आप ही दीवार में। तो यहाँ देखिए हमें मुझे प्रेस करने के लिए नीचे से बोर्ड सा चाहिए, तो यहाँ देखिए मैंने प्रेस करने के लिए भी बोर्ड के लिए छेद करवा लिया है जिया जी से। तो
जय श्री श्याम दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? I hope सब बहुत अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। तो आज थी बड़ी चौदस, मैंने सोचा पहले आप खाना वगैरह हो गया था, बर्तन वगैरह भी मैंने साफ़ कर लिए, तो मैंने सोचा आप लोगों से थोड़ी देर बातें कर लेती हूँ। तो अभी पर्दे के पाइप वगैरह लग चुके हैं, तो देखिए ये वाला पाइप इधर भी लग चुका है और एक पाइप बाहर भी लगा है, तो मैं दिखा देती हूँ फिर भी आप लोगों को एक बार बाहर। तो ये देखिए इस तरह से बाहर लगा है, बाहर लग चुका है। तो चलिए करते हैं काम, क्योंकि बच्चे ट्यूशन वगैरह जा चुके हैं। थोड़ा सा ये घर संगवाना है कि बच्चे आप लोगों को पता है ट्यूशन जाते हैं तो कैसा फैला के जाते हैं। तो फ्रेंड मैं वीडियो को यहीं पे एंड कर रही हूँ। अगर आप लोगों को मेरी थोड़ी सी भी वीडियो अच्छी लग रही हो तो फ्रेंड मेरी वीडियो को लाइक भी करना, कमेंट ज़रूर करके बताना कि आप लोगों को मेरी वीडियो कैसी लगी। और जो नए हो मेरे फ्रेंड, मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि जब भी मैं कोई नई वीडियो डालूँ सबसे पहले नोटिफिकेशन आप लोगों के पास पहुँचे। और बस मैं वीडियो को यहीं पे एंड करती हूँ। Bye bye friend.